जै श्री कृष्णा कैसे आप सब लोग हम आप सभी लोगों के लिए इश्वर से प्राठना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्त रहें मस्त रहें और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ें डियर आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है आपके चैनल इस्प्रिच्वाल डबल बन डबल बन में है डियर आज हम नो कॉंटेक्ट पर रेडिंग करने वाले हैं और आज हम यह बताएंगे कि आप दोनों के मन में क्या चल रहा है एक दूसरे को लेकर ठीक है कॉमें किसी ने रिक्वेस्ट की थी कि दीदी नो कॉंटेक्ट पर रेडिंग कर दीजिए जो लोग सेपरेट हैं या फिर किसी भी वज़ा से उनके दर्मियान बात चीत नहीं हो रही है तो उनकी क्या फीलिंग्स हैं तो आज हम रिक्वेस्ट पूरी करने वाले हैं बताने अब आप अपने पार्टनर के बारे में सोचिए जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं उनके बारे में सोचकर एक उप्शन चूस करें ठीक है फिर आप अपनी डिदिंग देखिए और अगर किसी वज़ा से जो आप्शन आपने चूस किया है वह आपसे मैच ना हो उसमे परसनल रीडिंग नहीं होती है इसमें कभी-कभी आपके एनरजी आ सकती है कभी-कभी नहीं मतलब मिक्स एनरजी होती है सभी लोगों की तो कभी-कभी कुछ चीज़े मैच होती है कभी-कभी कुछ चीज़े मैच नहीं होती है तो अंडरस्टैनिंग तो दिखाने पड़े होंगे मस्त होंगे अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे मेडिटेशन कर रहे होंगे डियर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके चैनल इस्पिरिच्वल लव का नेक्स्ट एक्षन क्या होगा आपको लेकर ठीक है चलिए सबसे पहले साइन और एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं वाटर साइन कैंसर स्कॉर्पियो पाइसियस कर्ग रुष्चिक में राशी जमने लिब्रे एक्वेरियस मिथून तुला कुंबर राशी टॉरस पर गुक्याप्रिकॉन भी है रुषप करन्या मकर राशी एरिस लिओ साइजिटेरियस की एनरजी भी है बड़ थोड़ा कम है थोड़ा कम है आपकी और उनकी दोनों की डेट और बर्थ हो सकती हैं किसी महिने की 12 तारी तीन तारीख 21 तारीख 9 तारीख, 9 तारीख बहुत स्ट्रोंग है, 4 तारीख, 25 तारीख, 11 तारीख, 15 तारीख, 27 तारीख, 19 तारीख, 2 तारीख आपका भी हो सकता है और उनका भी हो सकता है अब हम बर्थ मन्त की बात करते हैं मार्च, सिप्टिम्बर, जैन्वरी, जून, एप्रेल, दिसम्बर ठीक यह है यहाँ पर बर्थ मन्त चलिए इनिशिल की बात कर लेते हैं आपका भी हो सकता है आपके परसन का भी हो सकता है A, S, C, K, T, R, M, A बहुत strong है, G, L, B, ठीक है, अब देखे इधर no contact की situation है, मतब कि बात चीत नहीं हो रही है, ठीक है, और ये जो आपके partner है, एक समय पर इन्होंने, जैसे एक होता है कि पत्थर दिल बन जाना, कभी कोई ऐसा ना करे, किसी के साथ, जैसा इन्होंने आपके साथ किया, बहुत तकलीफ होती जब इन्सान कोई बहुत करीब आता है, बहुत प्यार से बात चीत करता है, उसका अपना कुछ मतलब होता है, किसी भी तरह का मतलब, कुछ भी आप समझ सकते हैं, बहुत करीब आना, और बड़ा खयाल रखना, बड़ा ध्यान रखना, बहुत दिखाना कि वो बहुत कैरिंग है, और आपको बहुत प्यार करते हैं, आपके साथ जिन्दगी जीना चाहते हैं, आपके लिए कुछ भी कर सकते हैं इस तरह की चीजे लोग दिखाते हैं न शुरू-शुरू में और जिसे कि आस्मान से ले जाकर बस वहीं धक्का मार देना तो कुछ लोग समल पाते हैं बत कुछ लोग नहीं समल पाते पूरी जिन्दगी वो यहीं सोचते रहते हिए कि क्या हुआ था क्या होता कुछ लोग पूरी प्लैनिंग के तहद आते हैं जैसे कि वह शब्दों के बात्षा होते हैं उनके अंदर कुछ feelings नहीं होती है, वो feelings के साथ आप से बात नहीं करते हैं, बस उनके पास अच्छे attractive word होते हैं, शब्द होते हैं, जो आप जैसे लोग सुनकर सोचते हैं कि इससे अच्छा, इससे बहतर इंसान, कोई हो ही नहीं सकता, कभी हो ही नहीं सकता, यही मेरा life partner, यही होने, जैसे बहुत बुरी तरह से आपको तोड़ा है, एक समय पर बहुत selfish हो गए हैं, यह बहुत ज्यादा, इन्हें आपका दर्द दिखाई नहीं पड़ता था, सिर्फ अपना दिखाई पड़ता है, कि मुझे क्या अच्छा लगता है, अपना दर्द, अपनी life, अपनी family सब कुछ अपना अपना, और उपर से उम्मीदे इनकी यह होती है, कि आप इने समझो, एक हाथ से तो सिर्फ चुटकी बजती है, ताली नहीं, है ना, पर यह सोचते थे कि इनको देना ना पड़े जिन्दगी में, आप कितना दे दो वो कम है, इन्होंने यह किया है बाद म आपके साथ, तो कभी-कभी आपका मन कहता था, लोट जाओं अपनी जिन्दगी में, मैं जहां से आई हूँ, मैं जहां से आया हूँ, लेकिन लोटना इतना आसान होता है क्या, नहीं लोट पाते हम कभी भी, पीछे मुड़ना बहुत मुश्किल होता है, सिर्फ एक पावर होती है, जो इंसान को उसके पाश्ट से निकाल सकती है, वरना और कुछ भी नहीं है, जो आपको आपके पाश्ट से निकाल सके, वो है meditation, meditation आपको इतना स्ट्रॉंग बना देता है, इतना स्ट्रॉंग बना देता है, कि दीरे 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 आपको दुनिया से मतलब भी नहीं है है ना लेकिन शुरू में हम दूसरों के प्रेम के आधी हो जाते हैं उनकी बातों के उनके प्रेम के उनकी के कर सकते हैं खुद से भी अपनी के लेकिन रगता है कि कोई करें तो इसान आधी हो जाता हूं चीजों का आप भी हुए आप भी हुए और हमने देख रहे हमने दे फैमली की वज़े से फैमली थर्ड पाट्य हो सकते हैं रिलेटिव हो सकते हैं फ्रेंड हो सकते हैं जो जैसे कि इन्हें भड़काने लगे कि हटाओ छोड़ो उसे उससे बहतर मिलेंगे तुम्हें तो इन्होंने शायद किसी और को चूस किया लगता है हमें और वो यह सोच र किसी और के साथ लाइफ में आगे बढ़ना बहुत सही समझा इनको लग रहा था कि बस मेरे पास golden chance है और मुझे बढ़ी मिस नहीं करना यह जो सामने वारा इंसान है जो third party आई मेरे लाइफ में अब बस यह छोड़ना नहीं है किसी भी तरीके से चले गए उधर यह अच्छा इन्होंने आपका दर्द नहीं देखा आपके आशू नहीं देखे वो जो इन्होंने बहुत बेरहमी से आपका दिल तोड़ा है इनने उसका एहसास तक नहीं हुआ क्यों? क्योंकि यह कभी आप से serious तरीके से जुड़े ही नहीं उस दिल से कभी जुड़े ही नहीं बाते बहुत अच्छी थी इनके पास शब्द बहुत अच्छे थे हमने गाना कि शब्दों के बात्षा थे यह और आप आप दिल से थे यह दिमाग से थे बट अभी अभी क्या चल रहा है इनके मन में अभी पता है अभी यह न घर के रहे न घाट के इनकी यह situation है जैसे कि आपको छोड़ कर यह जिस तरह से भी किसी और के पीछे भागे थे किसी और की बातों में आकर जिसके पीछे भी अब हम देखिए आपर condition थोड़ी clear कर देते हैं कभी कभी ऐसा होता है कि family ही third party का role play करती है कि हटाओ छोड़ो यह ऐसी है वो ऐसा है यह मत करो वो मत करो ठीक है तो family आपस में दिवार खड़ी करवा देती है लेकिन आप छोड़ देते हैं family के वज़े से या फिर उनने छोड़ दिया family के वज़े से बट बाद में एसास होता है कि इनके चकर में हमने क्या होग्लिया घुरूं कि जब तक आप cambio एक इनको बड़ा पैयार दिया जा रहा था इनको बिलकुल ऐसा जैसे कि इनको महिम रख्ष जायेग फूलों आदे अनि डैकिन जैसे इन्हों ने आपका ब्रहम तोड़ा ना ऐसे ही किसी थार्ट पार्टी ने इनका ब्रहम तोड़ा है तिट फॉर टैट जैसे को तैसा तो अभी इनकी जो condition है अभी इनकी जो situation है वो जैसे कि कहीं के नहीं भचे अपनी जिद्द करके आपको भला-बुरा बोलकर ये गय तो थे लेकिन अब उधर से भी इने वही मिला है जो इन्होंने आपको दिया था कर्मा लोट कर आता है थोड़ा देर सही पर कर्मों का फल मिलता जरूर है कर्मों की मार पढ़ती जरूर है कोई कभी ये न सोचे कि हमने जो कर दिया है हमने जो किया है इसके बद जैसा बोगे वैसा काटोगे तो थोड़ा सा सोच समझ कर बोग कि आप अपने मनों भूमी में किस तरह की फसल बो रहे हैं क्योंकि काटरी आप कोई है अभी नहीं कुछ दिनों बाद इंसान इस भ्रम में ना रहे कि जो मैंने दिया वो मुझे मिलेगा नहीं ठीक है तो अभी इनकी जो सिच्वेशन है वो कुछ ऐसी है और आपकी जो सिच्वेशन है एक मन कहता है कि रुक जा वो लौट कराएगा बट एक मन कहता है कि उसने कभी प्यारी नहीं किया था वो क्या लौट कराएगा ये मेलों फी मेलों कभी कभी आपको याद आता है कि इस इंसान ने जब इसका मतलब रहा तो बड़ा लुभावनी बाते बड़ा प्यार दिखाया सिर्फ मतलब स्वार्त सिद्ध करने के लिए लेकिन हमेशा आप तरसे हैं इनसे बात करने के लिए इन्होंने कभी आपको सही से टाइम तक नहीं दिया हां मैं बहुत काम में बिजी हूं इस्ट कितने भी लेकिन उनके लिए हम टाइम निकाल ही लेते हैं क्योंकि उनसे सांसे जुड़ी होती है हमारी उनसे जिंदगी जुड़ी होती हमारी लेकिन जब प्यार नहीं होता ना तो इनसान बहाने रूड़ता है अरे यार मिरे पास टाइम नहीं था मैं यह कर रही थी मैं उसे बहाना चाहिए होता है, तो इन्हें प्यार नहीं था, यह बहाने बाजी बहुत करते थे आपके साथ, बहाने बाजी लेकिन फिर भी आपने बहुत समय तक जैसे कि पॉजिटिव होकर इन्हें आपने वक्त दिया, एक मौका दिया, एक चांस दिया, खुद से ही कि हो सकत है कि मेरा प्यार इसे बदल दे, हो सकता है कि मेरा अनकंडिशनल लव इसे एक दिन मेरे पास लेकर आए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, यह और दूर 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 चले गए, तो अब आपको भी ऐसा लगता है कभी-कभी कि मूव ओन करते हैं, हो सकता है आप में से बहुत सारे ल तो जहां पर भी आप इनसे मिले थे, अब आप उस जगा को छोड़ कर जाना चाहते हैं, आप मतलब किसी ऑनलाइन ग्रूप में मिले थे ठीक है, या फिर आप दोनों एक ही office में work करते हैं, स्कूल, कॉलेज, जहां पर भी आप दोनों मिले हैं तो अब आप उस जगा को ही छोड़ देना चाहते हैं जैसे कि कुछ लोग सोशल मेडिया पर मिलेते हैं इंस्टाग्राम पर तो आपका मैन है कि आप इंस्टाग्राम ही छोड़ दे आप फेस्बुक की छोड़ दे, आप स्नाप्चाट ही छोड़ दे यह सब चल रहा है आपके मन में कि न देखूंगी न देखूंगा न फिर उसकी याद आएगी वो सारी चीजे वो नहीं होगी आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की बहुत कोशिश है कर रहे है लेकिन पता नहीं क्यों आपका असरत है कि आपकी जिंदगी वे चारों तरफ से तलवारे लटक रही है जैसे कि एक एक पग उपर लोगों ने तलवारे बिचा रखी है और आप एक कदम भी आगे चले वस खतम तो सब कुछ इश्वर पर छोड़ रखा है आपने सब कुछ इश्वर बहुत हैं आपकी लाइफ में हमें लगता है बहुत सरे रोग ऐसे भी है जो बेवज़ा आपसे चुड़ते हैं तो परसनल लाइफ में भी आपको बहुत टेंशन रहती है उपर से ये बंदा होता है ना कि कभी-कभी इनसान अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर बहुत दुखी होता है हो सकता है कि उसके पास सिर्फ आप ही एक ऐसी वज़ा हो जो इसमाइल देते हो आप से बात करके उसे सुकून मिलता हो कुछ लोगों के पास कोई जीने की वज़ा नहीं होती लेकिन जब उनकी लाइफ में कोई आता है तो उनकी वज़ा बन जाता है उनको लगता है कि हाँ अब हम भी जिएगे हाँ अब हम भी हसेंगे क्योंकि लाइफ में प्रॉब्लम्स औरेडी बहुत ज़ादा है कम नहीं है समस्याए कम नहीं है लेकिन कभी-कभी कुछ लोग उस वज़ा को भी छीन लेते हैं तो आपके पास यह आपकी वज़ा थे आपके पास वैसे ही चालों तरफ से ज़से कि दो धारी तलवा लटकती रहती है हर वक्त अब मरे कि अब मरे अब मरे कि अब मरे विल्कुल ऐसा फील होता रहता है तो यह आपकी वज़ा थे, आपके हसने की, ये मुश्कुराने की, लेकिन इन्हों ने वो वज़ा भी छीन ली, तो अब आपको लगता है कि मुझे लॉट जाना चाहिए, फिर इनतजार करना चाहिए, मुझे क्या करना चाहिए, कभी-कभी दिल कहता है कि रुको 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 लेकिन कभी कभी मन कहता है कि नहीं यहार वो अपनी लाइफ में मस्त है छोड़ो न उसे कभी है आसास नही हुगा उसे कभी फील नहीं होगा शहद उसमें हम्मत ही नहीं है कुछ लोगों के लिए लगता है कि जो एनकी फैमिली वालों ने इनको रोक रखा है फिर इनकी शादी की बातचीत करवा दिए फिर इनकी शादी करवा दिया है तो आपको लगता हुसमें हम्मत ही नहीं है ठर्ड पार्टी को छोडने कि motor alone नहीं है और जब हिम्मत नहीं है तो फिर क्या फाइदा अच्छा थोड़ी सैड एनर्जी है देखो रहा हमारी आवाज भी वैसे हो गई ना हम नो कॉंटेक्ट पर बहुत कम डिंग करते हैं क्योंकि हम जब रीडिंग करते तो हम एनर्जी में खो जाते एक किरदार में खो ज हैं मरहम भी है क्या करूं के मेरे दिल में तेरा गम भी है वक्त के पास लतीफे हैं मरहम भी है क्या करूं के मेरे दिल में तेरा गम भी है मेरी हर साज तेरे नाम लिखी हो जैसे अब कोई आस न उम्मीद बची हो जैसे जागते जागते एक उम्म्र कटी हो जैसे तेरी फरियाद मेरे दिल में दबी हो जैसे मेरी हर साज तेरे नाम लिखी हो जैसे अब कोई आस न उम्मीद न बची हो जैसे जागते जागते एक उम्म्र कटी हो जैसे मेरी हर साज तेरे नाम लिखी हो जैसे देखो लिरिक्स उपर निचे इधर उदर हो गये क्योंकि हमें याद नहीं थे लेकिन हमने बहुत दिल से गाया बहुत फीलिंग्स के साथ गाया आई होप कि आपने फील किया हो तो मेरी हर साज तेरे नाम लिखी हो जैसे अब कोई आस न उम्मीद बची हो जैसे सच में अब इनको आप से प्यार हो गया है रियल में जो पहले था वो शायद प्यार नहीं था शायद क्यों लगा रहे हैं क्योंकि हो सकता है कभी-कभी दिल से बाते की हो इनसान कभी-कभी नाटक करते-करते भी सीरियस हो जाता है तो लेकिन इतना भी सीरियस नहीं थे कि आपके लिए दुनिया से लड़ जाते लेकिन अभी जो एनरजी है वो कुछ ऐसी ही है कि जैसे कि दुनिया से लड़ना चाह रहे है अब वो आपके प्यार की कद्र महसूस हो रही है आपका वो एहसास आप जब साथ थे आप जब पास थे वो सारी चीज़े अब याद आ रही है अब महसूस हो रहा है कि मैंने उसे वो सब कुछ कभी नहीं दिया जो मैंने औरों को दिया है जब इनको धोखा मिला, जब इन्हें दर्द मिला third party से, तब इन्हें महसूस हुआ कि true love किसे कहते हैं, जिस चीज को पाने के लिए तरस रहते हैं, अब इन्हें एहसास हुआ कि यही सब तो आप इन्हें देते थे, तब इन्हें value नहीं थी, तब इन्हें गद्री नहीं थी, अब एहसास होता है तो पता है अब ये ना अपने आप में बहुत परिवर्तन लाना चाहते हैं एक इंप्रूब्मेंट लाना चाहते हैं एक चेंज लाना चाहते हैं अपने आपको बदलना चाहते हैं आपके लिए आपके लिए वो सब कुछ करना चाहते हैं जो आप डिजर् बट अब एक सीख लेना चाहते हैं जिसे एक सिक्षा होती है कि अब यह नहीं करना अपनी गलतियों से बहुत कुछ सीखना चाहते हैं थोड़ा सा इनका जो मन बहुत जादा बेचैन रहता अशांत रहता है इनके अग्रेशन बहुत जादा है तो उस पर कंट्रोल करने के लिए मेडिटेशन वगेरा कभी सहारा लेना चाह रहे हैं ठीक है और यह आपके लिए खुलकर एक्षन लेने वाले हैं इनके अंदना बहुत जल्द जैसे एक ऐसी स्टेंथ हाएगी कि यह सबकी खिलाफ चले जाएंगे अब आपके लिए हाँ और आपके साथ अपने इमोशन अपने अपना प्यार अपने फीलिंग सब उस शेयर करना चाहते हैं और आपसे कहना चाहते हैं कि आप इनकी फर्स्ट चॉइस हैं इन्हें बहुत देर में एहसास हुआ कि एक्चूल मे प्यार किसे कहते हैं ये पहले गोरी चमड़ी के दिवाने थे हो सकता अब भी गोरे हो लेकिन थोड़ा इनके लिए वासना ही सब कुछ थी बट अभी इन्हें एहसास हो रहा है आपके प्यार का समझ रहे हैं और आपकी एहमियत का तो अब इनका एक ही एम है एक गोल मान ल से बहुत प्रे कर रहे हैं मेडिटेशन वगेरा भी कर रहे हैं मेडिटेशन वगेरा भी कर रहे हैं और बस अब आपसे बात चीत करना चाहते हैं खुलकर बात करना चाहते हैं आपसे हर एक चीज के लिए माफी मांगना चाहते हैं आपसे जो गलतिया इन्होंने की हैं ठीक आप दोनों के मन में एक दूसरे के लिए आज भी बहुत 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 प्यार है, बस एक होता है न कि इन्हें थोड़ा सा देर में समझ में आया, तो हम ये कहेंगे आपसे कि फ्ली आप मूब ओन मत करना क्योंकि अब ये बहुत अच्छी तरह से समझ चुके हैं, इन्हें बहुत अच्छी तरह से एहसास हो चुका है कि इनको लाइफ में कैसे लोगों के साथ रहना है, मतलबी लोगों के साथ में, प्र जो इन्हें ट्रू लव करते हैं जो इनसे अनकंडिशनल लव करते हैं उनके साथ में ठीक है तो अगर आपकी ये दुवाएं थी आपकी प्रार्थनाएं थी कि ये लौट कराएं आपकी जिन्दगी में तो बहुत बहुत शुब काम नाएं आप दोनों बहुत जल्द मिलने वाले हैं और कहीं न वज़े से इनके सामने जो लोग नकाब में हैं जिनका असली चहरा इने नजर ने आ रहा है वहिशवर इन्हें दिखाना चाहरे हैं बार-बार दिखा रहे हैं कि देखू immer सत्रस्द समझना होगा तुम्हेंस्धर नहीं सुधर ना होगा समझ रहे हैं ? तो ईिश्वर ने क कहीं न कहीं इनके सामने उन सब लोगों के नकाब उतार दिये हैं जो एक खोटा लगा कर इनके सामने थे अच्छा सा स्वीर सा चेहरा बना कर इसी वज़े से तो आपकी एहमियत का एहसास उवाएन है तो आपका इंतजार कंप्लीट होने वाला आपका इंतजार बहुत प्राइवर्टी पर तो होना भी चाहिए आप करियर पर फोकस करिए मेडिटेशन करिए सेल्फ ग्रोथ करिए ठीक है बहुत जल्दी आपके पास आएंगे ठीक है आई होब कि आप समझ के होंगे जैशी कृष्णा अपना खयाल रखिए अपने अपनों का खयाल रखिए और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं आपका मन कहता हो आपकी आत्मा कहती हो तो आप इस चैनल को लाइक करके शेयर करके सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं ठीक है जैशी कृष्णा अप्शन नमबर टू कैसे हैं हम आशा करते हैं कि आप स्वस्त होंगे मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे आप मेडिटेशन कर रहे होंगे आप तो मेडिटेशन करते हैं हमें पता है हमने देख लिया है तो डियर आपका बहुत बहुत स्वा दोनों के मनमें क्या चल रहा है दूसरे के लिए? यहापके मन की आप जाने, उनके मन की वो जाने आपकी एनरजी है णा आभी एक सौंग लाया है पहले हमनने दूसरा सोछ रखा था लेकिन आपके मन की आप जाने 16 ऑजाने अचानना के एक सौंग यादा गया वो सुनाएंगे अभी हम साइन और अलिमेंट्स बताने के बाद चीक है सबसे पहले आपके अनर्जी पर सौंग भी इधर जो बहुत स्ट्रॉंग साइन है वह है टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन वरिशप कन्या मकर राशी कैंसर स्कॉर्प्य पाइसियस करकवु श्रिकमीन राशी एरीस लियो स्याजिटेरियस मेसिंग धनुराशी जेवन है रिब्र एक्वेरियस है बड़ थोड़ा सा कम है थोड़ा सा कम है ठीक है तो चलिए आप दोनों की डेट अब बर्द की बात करते हैं किसी भी महीने की 9 तारीक 6 तारीक 15 ता 17 तारीक जी हां 20 तारीक 29 तारीक 31 तारीक 28 तारीक 13 तारीक 1 तारीक 19 थीक है 3 तारीक यह है आपड़ देट ऑब बर्ध आपकी भी हो सकता और उनके भी हो सकते हैं क्योंकि दोनों की mix energy है ना दोनों की energy बताने वाले हैं और देखें इधर बर्थ मन्त है वह है जून अप्रेल मई अक्टूबर जन्वरी नवंबर फर्वरी बस ठीक है यह है यह आप बर्थ मन्त आप दोनों का हो सकता है इनिशिल की बात करते हैं, इनिशिल बताते हैं क्या क्या हो सकता है, F, T, H, M, G, R, K, P, S, O, N, B, Q, Q, K, K, ठीके, यहांपर इनिशिल हैं, आप दोनों की है, अब देखो, एक बात हम बता देते हैं, इधर Twin driesarney वालों की एनर्जी है, थोड़ा सा हमारी एनर्जी अच्छी हो गई, खुशी मिली है मतलब, Thank you, love you हमें ना आपके पार्टनर के एनर्जी से कुछ खास लेने दिना नहीं होता है हमें आप लोगों के एनर्जी से मतलब होता है कि आप लोगों के एनर्जी sad नहीं होनी चाहिए high emotional अत्याचार ये नहीं होना चाहिए आप लोग स्वत्त रहने चाहिए मस्त रहने चाहिए आप बस आप ना रो आप मत रोई और वह रोए तो बढ़िया है जिसने आपको रुलाया वह रोए तो बढ़िया है पर आप नहीं रोए चाहिए आप रोगी तो हम आपस ज्यादा रोएंगे तो आपकी जाणरजी है वो बिल्कुल ऐसी है कि मुझे एक दिन लोट कर मेरे पास याना है, इस बुद्धू को लोट कर एक दिन मेरे पास याना है, यह एनरजी है आपकी, जैसे कि बहुत कॉंफिटन्ट होता है इंसान, बहुत आत्म विश्वास होता है, पता नहीं, अप इतने कॉंफिडन्ट कैसे हैं, बढ़िया बहुत बढ़ की situation रहती है तो आप कहते हैं हाँ जाओ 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 जैसे कि आपको पता है कि बेटा अगर तुमने मुझसे बात करने बंद कर दी तो मैं तुम्हारा जीना हराम कर दूँगी कैसे टेली पैथी करके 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 manifest करके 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 फिर इनसान परिशान हो जाता है कि यार क्यूं हर जगा यही दिखाई देती है क्यूं हर जगा इसका नाम दिखाई देता है इसका नाम सुनाई पड़ता है क्यूं इससे related चीज़ें दिखाई पड़ती है यह भागने की कोशिश तो बहुत करते हैं हम बताते एक boundary बना लेते हैं समाज में उनकी बहुत मतलब है समाज में एक respected person होते हैं समझ रहे हैं और काफी knowledgeable जैसे कि लोग बहुत मानते हों बहुत respect देते हों तो ऐसे लोग अपनी respect की अपने सम्मान की बहुत ज़्यादा परवा करते हैं कि अगर मेरा कोई वीक पॉइंट या फिर मेरे बारे में कुछ पता चल गया किसी को तो मेरा कहीं सम्मान न गिर जाए कहीं लोग मेरी निंदा न करने लगें मेरे बारे में गलत न सोचने लगें अंदर से यह बहुत प्रेम शून हैं इनके अंदर बिल्कुल भी बहुत खाली बहुत खोखले हैं यह अंदर से अंदर से तो यह बहुत अकेले हैं बट बाहर से बस एक दिखाना पड़ता है नहीं में बहुत खुशून यह है वो है बहुत समझदारी भी इंसान की जिन्दगी से सुकून चीन लेती है सच में समझदारी होनी चाहिए लेकिन अंदर का बच्चा हमेसा जिन्दा रहना चाहिए आपने देखा है जो बहुत समझदार लोग होते हैं आप उनको देखना उनकी आखों को देखना बड़े बेचैन होते हैं वो अंदर से क्योंकि उनका मन करता है समझदारी में खुशी नहीं है समझदारी भी चाहिए रिष्टों मे आप रोबोट बन जाओ, कि टाइम पर खाना खाया, टाइम पर सो गया, टाइम पर उट गया, ये किया, वो किया, रोबोट वाली जिंदगी, है न, एक होता है कि अनलिमिटेड जीना, वो नहीं रह जाता, तो इन्होंने न अपने आस पास एक दाइरह बना लिया है, क्या करे या तो इनको समय ने ऐसा बना दिया है, या फिर इनको लगा कि अगर हम इस तरह से रहते हैं, तो लोग जाता रेस्पेक्ट देते हैं, कम बोलते हैं, कम हसते हैं, कम बातचीत करते हैं, और बिलकुल लहजे में बातचीत करते हैं, स्ट्रिक्ट रहते हैं, हमेसा स्ट्रेट फॉर्वड रहते हैं इस तरह तो यह थोड़ा सा ऐसे ही है बहुत कम बोलना इनको देकर कभी-कभी लगता है कि यार यह इंसान कभी हस्ता वस्ता है कि नहीं है और आप बिल्कुल मस्त आपके अंदर इतना प्रेम है इतना प्रेम है कि हम क्या बता हैं आप इश्वर से बहुत प्रेम करते हैं और इनसे बहुत प्रेम करते हैं आपको बहुत अच्छे से पता है कि यह आपकी ट्विन सोल जड़ने हैं और कहीं न कहीं आप एक पावरफुल सोल हैं आप एक ओल्ड तो आप अपनी जिंदगी समझदारी से जीते हैं बद इस तरह की समझदारी निकी एक दाइरा बना लो आप फिर समाज के लोग आपको उसी दाइरे में देखने लग जाएं अगर आप दाइरा क्रॉस करो तो फिर लोग आप पर थूकने लग जाएं नहीं आपको पता है कि आपको जिंदगी कैसे जीनी हैं तो ये कभी-कभी सोजा करते हैं कि एसे इमोशनल यात्याचार करेंगे तो आप बहुत अटेंशन देंगे आप इनके पीछे भागेंगे कि नहीं ऐसा बिलकुल मत करना मैं मर जाओंगी मैं मर जाओंगा आप नहीं करते आप करते ठीक है तुम जाओ कोई दिखते हैं जैसे कि आपको बड़ा यकीन रहता है आपको बड़ा ट्रस्ट रहता है अपने प्यार पर आपने कभी स्वार्थ से प्यार तो किया नहीं जो स्वार्थ वाला रिष्टा होता है वहां डर होता है कि यार अगर इसे कोई मुझसे बहतर मिल गय या चली जाएगी है ना लेकिन जो अनकंडिशनल लव होता है ना जहां पर हमने कभी कोई डिमांड नहीं रखी होती तो वहां पर हमें बहुत confidence होता है कि चला जा बट एक तिन लौट कर तु मेरे पास याएगा तु मेरे पास याएगी होता न ऐसा तो ऐसा ही आपका आपने कभी भी इनसे वैसा प्यार नहीं किया कि इनको लगे कि इससे बहतर लोग मिल सकते मुझे लाइफ में इससे बहतर इसी वज़े से आप इतना confident रहते हैं तो हमें आपका confidence बहुत अच्छा लगा और आप इनसे बहुत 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 प्यार करते हैं आप अपने करियर के बारे में सोचते हैं आपकी लाइफ में दो तीन चीजे फर्स्ट प्राइवर्टी पर है एक आपके spiritual ग्रोथ दूसरी आपकी family और तीसरा आपका करियर और उसके बाद ये मतलब आप इनके लिए अपने जिंदगी भी नर्क करने वालों में से नहीं है आपको पता है कि actual में twin soul journey क्या है शरीर को पाना twin soul journey नहीं होता है मतलब कि शरीर मिल जाए वो मुझे से शादी कर ले बच्चे हो जाएं फिर हम diaper change करते रहें ये ये नहीं होता Tina twin soul journey का मतलब होता है आत्मा से एक हो जाना आत्मा से एक होना शरीर किस के पास सो रहा है किस के साथ बैठ रहा है किस के साथ गुम रहा है कोई फरक नहीं पड़ता वो किस के साथ बड़ी-बड़ी बाते कर रहा है कोई फरक नी पड़ता लेकिन वो आत्मा से मेरा है मुझे इस बात पर घर्व हैं। ऐसा होता है। तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि twins solderny क्या है और आपको ये भी पता है कि मैंने कभी इसके साथ बुरा नहीं किया, ना मैंने इसके साथ बुरा किया है और ये चाहा कर भी मेरे साथ बुरा कर रही सकता और अगर ये करेगा तो खुद ही रोएगा मुझे नहीं रोना ये खुद रोएगा तो बस आपको बस यह है कि आप अपने प्यार में मस्त रहते हैं, आप इनसे बहुत प्यार करते हैं, आप नहीं सोचते हैं कि मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा, क्या कह रहा होगा, मेरे बारे में दूसरों से क्या बाते कर रहा होगा, नहीं, आप बस खुश रहते हैं, तो बड़ी अच्छी बड़ी पॉजिटिव एनरजी है वैसे हमें लगा था कि आज हम नो कॉंटेक्ट पर रीडिंग करेंगे लेकिन क्या करें ट्विन सोल जर्णी वाले में चले आए और जो ट्विन सोल जर्णी वाले ना बड़े मैच्योर बड़े समझदार हैं ऐसे भी नही क्यों है दीदी उसने व्लोक कर दिया मैं मर जाऊंगी नहीं हम मजाक नहीं उडारे हम समझ सकते हैं अग्या बुरा लगता है जब आप किसी और को बहुत ज़्यादा एहमियत देते हो मसत रहो मतलब कि मसत रहा करो life में क्योंकि अगर आप मसत रहोगे तो सामने वाला देखेगा यार ये तो खुश है तो फिर दुख से कोई attract नहीं होता, सुख से लोग attract होते हैं दुखी लोगों से लोग भागते हैं कि जब इसके पास जाओ तो वही दुख का रोना शुरू, मेरा ये हो गया, मेरा वो हो गया, तो ऐसे लोगों को इनसान बहुत समय तक जहेल नहीं सकता, जिसके साथ खुशी मिलती है, सुकून मिलता है, लोग उसके साथ रहना पसंद कर करते हैं, समझ रहे हो ना, तो अपने अंदर इतनी मस्ती रखो, इतना प्रेम रखो, कि लोग आप से बात करने के लिए तर से, दुखी लोगों के पास लोग ज्यादा देर तक नहीं बैठ सकते, सुखी लोगों के पास खुश लोगों के बैठते हैं, तो इस लिए, हां हम सौंग सुनाने वाले थे ना देखो किती लंबी बात हो गई कोई बात नहीं हम सब परिवार के लोग है आप सब हमारे सामने बैठे हो और हम आप लोगों से बाते करने यही होता है ना हम तो हम सुनाते हैं आपको कि आपकी एनर्जी क्या है इनके लिए फिर वो बताएंगे कि उनके एनर्जी क्या है आपके लिए दोनों सौंग के थुरू बताएंगे ठीक है चलिए आप आखे बंद करिए और फिर हमें कॉमेंट करके जरूर बताना कि क्या सच में आपकी यही सासो की माला पे, सासो की माला पे सिम्रू मैं, सिम्रू मैं, पी का नाम, पी का नाम सासो की माला पे, सिम्रू मैं, पी का नाम अपने मन की मैं जानू और पी के मन की राम अपने मन की मैं जानू और पी के मन की राम सासों की माला पे सिम्रू मैं पी का नाम, पी का नाम प्रेम के रंग में ऐसी डूबी बन गया एक ही रूप, बन गया एक ही रूप प्रेम के रंग में ऐसी डूबी, बन गया एक ही रूप प्रेम की माला जपते जपते, प्रेम की माला जपते जपते हो गई मैं बद नाम सासों की माला पे सिम्रू मैं, सिम्रू मैं, पी का नाम पीका नाम अपने मन की मैं जानू और पीके मन की राम सांसों की माला पे सिम्रू मैं पीका नाम सांसों की माला पे आपको हर घड़ी हर घड़ी इनी का ख्याल रहता है अब अगर कोई सांसों की माला पे किसी का नाम जबता है तो वो से बहुत strongly manifest करता है सांसों की माला पे लोग भगवान का नाम जबते हैं आपका प्रेम परमात्मा में बदल गया है आपकी प्रेम में वासना नहीं है कहते हैं कि आप जिससे प्रेम करते हैं अगर आपके मन में उसे पूजने का भाव नहीं उठता अगर आपके प्रेम में आपको परमात्मा नहीं दिखता तो आपका प्रेम प्रेम नहीं सिर्फ आकर्शन है जी हाँ, सिर्फ आकर्शन है प्रेम ही अंततह, प्रेम की जो अंतमन्जिल है वो परमात्मा तक पहुचना है कि प्रेम ही एक दिन परमात्मा बन जाता है ऐसा प्रेम करिए और जो ट्विन्स ओल जड़नी है वो यही है कि प्रेम ही परमात्मा बन जाता है ठीक है तो सांसों की माला पे सिम्रू मैं P का नाम मतलब कि उनका नाम और अपने मन की तो मैं जानती हूँ मैं जानता हूँ लेकिन उसके मन की राम मैं अपने मन की जानती हूँ पर उसके मन की तो राम जाने अपने मन की मैं जानू और उसके मन की राम सासो की माला पे सिम्भु में पी का नाम अच्छा प्रेम के रंग में ऐसी डूबी बन गया एक ही रूप अब लगता ही नहीं कि वो अलग में अलग एक ही हो गए हम हम एक हो गए ऐसा फिल होते है ना हम एक हो गए हम अलग ही नहीं है ये पता है, आज हम जो reading कर रहे है बहुत, हाई लेवल की reading है, हो सकता है कि कुछ लोग यहां पर Twin Soul Journey वाले हैं, जो ऐसे हुझे जिनके दर्म्यान बहुत चिक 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 चिल रहे हो, बहुत लड़ाई जगडे चल रहे हो, बहुत नेगेटीव इडियो, बहुत टॉक्सिक रिडेशन्शिप है, तो माफ करेंगे शायद आज डीडिंग आपके लिए नहीं हो रही है, आज पता है आज उन आत्माओं के लिए ये रीडिंग है, हम हमेशा इस सिच्वेशन में न ये बहुत हायर लेवल की सिच्वेशन है जो आपके अंदर है, आप हमें बहुत बहुत ज्यादा अच्छे एक तरीके से हीलर लग रहे हैं, बहुत अच्छे मेडिटेटर लग रहे हैं, मतलब कि आपकी काफी सेल्फ ग्रोथ हुई है, काफी ज्यादा इंप्रूव्मेंट जैसे कि अपने सभी चक्रास बैलिंस कर रहे हैं और आपको स्वाख अनुभव आत्मबोध होने लगाए धीरे धीरे और इस लिए आप महसूस करने लगे हैं कि जब इंसान प्रेम में डूप जाता है तो फिर दो नहीं रहते फिर एक ही हो जाते हैं, आज कल साधारन भासा में लोग बोलते हैं कि शादी हो जाएंगे तो हम एक हो जाएंगे वो एक होने का पतला क्या मतलब निकालते हैं समझ लो समझ लो वो एक होना नहीं बोलते हैं उसे एक होना नहीं बोलते हैं कि हम शादी कर लेंगे हम एक हो जाएंगे कहां से एक हो जाओगे कैसे एक हो जाओ यह शरीर की आजम एनरजी, शरीर की आजम डीडिंग करिए नहीं रहे हैं, यह समझ लोग, तो प्रेम के रंग में ऐसी डूबी कि बन गया एक ही रूप, बन गया एक ही रूप, अब न वो अलग है न मैं अलग हूँ, हम एक ही तो हैं, वो मुझ में है, मैं उसमें हूँ, हम प्रेम के रंग में ऐसी डूबी बन गया एक ही रूप, और प्रेम की माला जबते जबते हो गई मैं बदनाम, अब दुनिया वाले क्या जाने यह कौन सा प्रेम है, दुनिया वाले तो उमर का तगाजा लगाते हैं, दुनिया वाले तो एज डिफरेंस देखते हैं, प्रेम है, तो यह आपका जो प्रेम है कुछ ऐसा ही है, बड़ा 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 उच्च दरजे का प्रेम है, यह समझ लो, तो आपकी जो एनरजी है डियर, अब उससे हम और ज़्या शब्दों में बया करें, बस इतना समझ लो कि आप अपने उच्च शिखर पर हैं, जी है, और यह आपका डिफिनेट्टी लास्ट बर्थ होगा प्रत्वी पर, अगर आपका यूनियन वैसे इनर लेवल पर हो रहा है, दीरे-दीरे कुछ लोगों का हो भी चुका है, कुछ लोगों का भी होना है, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि आप जिस रफतार में, इस कर्माकी कर्मों का बंधनन नहीं होगा कि करमों का बोज नहीं होगा, कि आपको आनहीं होगा, आप अपाम हो कहाँ और प्रत्वी पर h事情, आप को भी डेखना है, और बस अब आप बहुत ज़्यादा meditation वगयरा manifestation करते रहते हैं और आप इश्वर के फैसले का सम्मान करते हैं आपको जो चाहिए होता है आप उसे अपने इक्षा सक्ती से प्राप्त कर लेते हैं जैसे कि अगर आपने सोच लिया कि मुझे चाहिए तो आपको मिलता है मिलता है चली अब इनके energy बता देते हैं आप बेताब होंगे कि भाई उसके मन में क्या चल रहा है यह इनसान जैसे कि बहुत ज़्यादा अपने करियर को first priority देने वाले हैं कि नहीं नहीं मुझे करियर के बारे मुझे वारे मुझे तो यह आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देते हैं बट बात में अफसोस होता है इन्हें गिल्ट होता है बहुत दुखी होते हैं जब इन्हें detachment feel होता है इन्हें जब यह लगता है कि आप इनसे दूर हो रहे हैं फिर इनके मन में खुराफाती वाली बाते आने लगती है कि अच्छा आजकल वह उसे बात ने कर रही बात ने कर रहा कहीं कोई और तो नहीं आगया उसकी लाइफ में तो जो यह है आपके person इनको यह लगता है कि अगर यह मुझसे बात ने करी तो मत्तब पक्का इसकी life में कोई और आ गया पक्का एक बात और बता है सपने भी आते हैं इसी तरीके के कि आपकी life में कोई और आ गया है, आप बहुत मज्त हैं, आप उसके साथ घूम रहे हैं, तो इनको भी यह लगता है, फिर इने बहुत रोना आता, फिर इने बहुत गिल्ट होता है, क्योंकि यह on-off की situation रखते हैं, जब इनका मन होता है, तो फिर आ जाते हैं, जब इनका मन हो कर रहे हैं, आपने इनके पीछे बहागना छोड़ दिया है, तो जैसे कि रिग्रेट हो रहा है, माफी चाहा रहे हैं, जैसे कि कोई गल्ती हो गई है इनसे, और मजबूर तो यह हमेशा रहते हैं, हमने बताया न, इन्होंने अपने आसपास एक ऐसा दाइरा बना लिया है, कि जिसकी वज़े से अब इन्हें सोचना पड़ेगा, कि यार अगर मैं ऐसा करूंगा, तो लोग मुझे क्या कहेंगे, मैं ऐसा करूंगी, तो लोग क्या कहेंगे, अब इन्होंने एक परकोटा बना लिया अपने आसपास, समझ रहे हैं, एक दाइरा, एक लिमिट बना दी नहीं है तो समाच के जो लोग है अब वह इन्हें इसी लिमिट में देखते हैं ऐसे देक्ते हैं जैसे कि मान लीजिए को बहुत व्यक्त्य हो अगर वह उसकाह्सने का मन हो वहाजना हस भी सकता लो करेंगे क्यों अस रहे हो वह रौ भी वाई क्यों रो रहे हो हर चीज का एक इशू बन जाता है तो इनकी लाइव भी कुछ ऐसी है हो सकता है इनके काफी फॉलोवर्स हो काफी कुछ काफी मतलब पहुंचे हुए व्यक्ति हो तो बस इन्होंने जो दाइरा बना लिया है अब ये दाइरा ही इनको घुटन देता है बस इनका सपना अभी ये है कि आपके साथ जिन्दगी जीनी है आपके साथ मैरेड लाइफ जीनी है हाँ अब इनका सपना ये है कि बस आपके साथ ही लाइफ को आगे बढ़ाना है बट अभी खुश नहीं बिल्कुल भी है इन्हें बहुत रोना आ रहा है और इनको लगता रहे हैं को जी के तो बताए ऐसी जिंदगी है इनकी तो इनको इनकी मर्यादाओं ने इनको इनकी रिती रिवाजों ने इस कदर बान दिया है कि जैसे कि चाहा कर भी अपनी जिंदगी अपने तरीके से नहीं जी पा रहे हैं हां बट यह बहुत दिन तक नहीं चलेगा यह बह इनके energy में काफी सुधार आएगा October तक समझ रहे हैं अभी यह जो बहुत जादा बने रहते ना कि मुझे फर्क नहीं पड़ता मुझे यह मुझे वो देखना फिर यह बिल्कुल आपकी तरह होंगे और यह बहुत जल्द आपके लिए action लेंगे ऐसा नहीं है बहुत जल्द क् इन्हें आपकी बहुत याद आती है अभी बात नहीं कर रहे हैं आपसे हो सकता है इनका ego इन्हें जुकने नहीं दे रहा है लेकिन यह जल्दी बात करेंगे और अभी पता है अभी कहीने कहीं इश्वर की तरफ से इनकी healing भी जल रही है तो जल्दी action लेंगे आपके लिए अगर इनकी शादी हो भी जाए किसी और से तो भी इनकी जिंदगी आपके यास पास घूमती रहेगी आप इतना समझ लो आप दोनों की destiny जुड़ी हुए एक दूसरे के साथ कितना भी भाग लो एक दूसरे से पर कभी दूर नहीं हो सकते है किसमत आप दोनों को बार बार हैं यह भी समझ रहे हैं दीरे-दीरे कि घूम फिरकर मेरी जिंदगी इस तक ही आती है मतलब कि यह कुछ है अब यह समझ रहे लगे हैं चीजों को कि हां मेरा इसके साथ जरूर कुछ स्ट्रॉंग सा है तो स्वस्त रहिए मस्त रहिए टेंशन बिलकुल मत लीजिए ठीक है आप दोनों को कोई अलग नहीं कर सकता और इनकी जो एनरजी थी वो हमने बता दी आच्छा सॉंग सुनाना था ना टाइम लंबा हो गया इस वज़े सॉंग नहीं सुना रहे हैं हम आपको बताते हैं आप यूटूब पर सुन ले न जिधर भी ये देखे जिधर भी ये जाए तुझे ढूड़ती है ये पागल निगा है ये पागल निगा है मैं जिन्दा हूँ लेकिन कहां जिन्दगी है मेरी जिन्दगी तु कहां खो गई है समझ रहे हैं हमने अच्छे से नहीं आया इस वज़े से आप इसे सुनिए ये इनकी एनर्जी है अब हम इसे सुना दे तो बड़ा लंबा टाइम हो जाता ठीक है तो चलो अब आप कॉमेंट बॉक्स में जाकर इश्वर को ग्राटिट कर जाती है थोड़ी सी तवियत भी डाउन हो जाती है हमारी कभी कभी तो बस आप लोगों का प्यार ही हमें हील करता रहता है ठीक है तो चलते हैं स्वस्त रहिए मस्त रहिए अपना खयाल रखे दूसरों की परवा मत करिए और अगर आप इस चैनल पर पहली बार है आपका चैनल को लाइक करके शेयर करके सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं ठीक है जैशी कृष्णा आप सभी के रिदय में बैठे परमात्मा को हमारा शाधर प्रणाम ओम मनिपद में हम ओम साहिराम